What's up guys, my name is Raj Kumar Sharma and welcome to अपनी कक्षा। और आज की वीडियो में बात करने वाले कंपेरेटर्स, comparables और Sorting के बारे में, वेरियस टेक्निक्स ऑफ Sorting, इन सब चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। तो Sorting की जरूरत हमारे पड़ती रहती है, जब भी हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो काफ़ी बार Sorting हमें करनी पड़ती है। लेकिन हमें पता है अगर इंटीजर्स को सॉर्ट करना है तो कोई दिक्कत नहीं, फ्लोट्स को सॉर्ट करना है कोई दिक्कत नहीं, लेकिन रियल ऑब्जेक्ट्स को अगर सॉर्ट करना है तो वहां पर उनको कैसे सॉर्ट करें, कैसे दो रियल ऑब्जेक्ट्स के बीच में कंपेयर करें, वहां पर काम आता है आपके comparables एंड Comparators। ठीक है, अब सपोज करो हमारे पास एक लिस्ट ऑफ स्टूडेंट है, हमारे पास एक क्लास के अंदर मल्टीपल स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, और हमें कहा जाता है कि इन स्टूडेंट्स को सॉर्ट करो। और स्टूडेंट्स के पास क्या क्या प्रॉपर्टी है, स्टूडेंट्स के पास प्रॉपर्टी है मार्क्स और उनका नेम। अब हम किस बेसिस पे सॉर्ट करें इनको, ठीक है, नाम के बेसिस पे सॉर्ट करना है या मार्क्स के बेसिस पे सॉर्ट करना है, वहां पर काम आते हैं आपके Comparators एंड comparables। समझ में आ रहा है? अगर नहीं आ रहा तो कोई दिक्कत नहीं, हम जब करेंगे ठीक से तो समझ में आएगा आपको। अ, तो स्टार्ट करते हैं कंपेरेबल, Comparators एंड Sorting। तो कंपेरेबल इंटरफेस, ये दोनों के दोनों इंटरफेस यार, कंपेरेबल भी इंटरफेस है, कंपेरेटर भी इंटरफेस है, लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या है, दोनों को यूज किस किस जगह पे करते हैं, आज हम वो समझ लेते हैं। कंपेरेबल एक ऐसा इंटरफेस होता है जो आपकी क्लास के अंदर प्रॉपर्टी को डिफाइन करता है कि ये क्लास अब इस तरीके से सॉर्ट होगी, इस क्लास का नेचुरल ऑर्डरिंग अब ये होने वाला है। तो this interface imposes the total ordering on the objects of each class that implements it. मतलब उसको उसने इंपोज कर दिया कि अब आपकी जो नेचुरल ऑर्डरिंग होगी, जो आपका जो Sorting का तरीका होगा वो यही रहने वाला है। तो जैसे अगर एक स्टूडेंट क्लास है और उसके अंदर हमने कंपेरेबल इंटरफेस डिफाइन कर दिया कुछ भी कि ये इसका Sorting का तरीका होगा, तो इसका मतलब ये जो स्टूडेंट्स हैं इनको अब से हम सिर्फ इसी बेसिस पर सॉर्ट कर सकते हैं। दूसरे बेसिस पर सॉर्ट करने के लिए कंपेरेबल आपकी हेल्प नहीं करेगा, वहां पे आपकी कंपेरेटर हेल्प करेगा। ठीक है, तो एक तरीके से कंक्रीट चीज है कंपेरेबल, और कंपेरेटर आपकी फ्लेक्सिबिलिटी आपको देता है Sorting के लिए। अ, अगर समझ नहीं आ रहा तो कोई दिक्कत नहीं, थोड़ी देर स्टिक करो, अभी समझ में आएगा सब कुछ जब हम कोड कर रहे होंगे। This ordering is referred to as classes natural ordering, ठीक है, नेचुरल ऑर्डरिंग डिफाइन करने का काम आता है। And the classes compare to method is referred to as the natural comparison method. तो कंपेरेबल इंटरफेस के अंदर आपका एक कंपेयर टू मेथड होता है, यहाँ पे देख रहे हो public interface comparable of, uh, any type T, ठीक है, जेनेरिक है ये। List and arrays of object that implements this interface can be sorted automatically by collections.sort and arrays.sort. तो अगर आपके पास कोई एरे है तो वो आपका arrays.sort की हेल्प से सॉर्ट हो जाएगा अगर उसने कंपेरेबल इंटरफेस को इंप्लीमेंट किया हुआ है। और collections.sort के अंदर भी आप सॉर्ट कर सकते हो अगर आपने कंपेरेबल, uh, इंटरफेस को इंप्लीमेंट किया हुआ है। अब जरा बहुत बातें हो गई, अब जरा कोड में आते हैं। और, uh, यहाँ मैंने एक पैकेज बनाया हुआ है Comparators एंड comparables। इसके अंदर, uh, ऐसा करते हैं, एक क्लास बना लेते हैं, स्टूडेंट क्लास। तो मैं इस क्लास को बनाता हूँ जरा जल्दी से। तो ये हमारी plain old Java object class बन चुकी है। अब हम एक मेन क्लास बना लेते हैं इसी पैकेज के अंदर। अब जरा एक लिस्ट ऑफ स्टूडेंट बना लेते हैं, ठीक है, लिस्ट ऑफ स्टूडेंट।
पर हमारी एक नॉर्मल स्टूडेंट्स बन चुकी है और ज़रा अगर हम इनको प्रिंट करें तो देखते हैं प्रिंट कैसे करते हैं। सो स्टूडेंट्स डॉट फॉर ईच, ठीक है, तो ये एक तरीका होता है, ये हमारा लैम्डा वाला एक फंक्शन होता है। तो आज को आपको मैंने ये बता दिया, I think मैंने इससे पहले कभी नहीं बताया था कि लैम्डा की हेल्प से आप कैसे चीज़ें कर सकते हो। तो आज की वीडियो में लैम्डा के काफ़ी सारी एक्सप्रेशंस हम देखने वाले हैं जो शायद आपके लिए नए हों, लेकिन ज़्यादा घबराना मत उनसे। वो लैम्डा के एक्सप्रेशन यार थोड़ा कोड को ऑप्टिमाइज़ करने के लिए हैं कि ज़्यादा हमें चीज़ें ना लिखनी पड़े और हमारा काम ईजीली हो जाए। तो यहाँ पर क्या है कि हम स्टूडेंट्स के अंदर जा रहे हैं, इटरेट कर रहे हैं। पहले हम क्या करते थे, स्टूडेंट्स के अंदर इटरेट करते थे और एक एक करके उस स्टूडेंट को हम प्रिंट करते रहते थे। लेकिन यहाँ पर लैम्डा ने क्या कर रखा है कि सिस्टम डॉट आउट के अंदर जो ये प्रिंट वाला फंक्शन है, इसके ऊपर ये वाली प्रॉपर्टी लगा दो जो भी हमारे पास आ रहा है, इटरेटी जो भी आ रहा है हमारा। तो स्टूडेंट्स का इटरेटी है एक स्टूडेंट, और वो प्रिंट एलन अपने आप उस चीज़ को एक्सेप्ट करेगा और प्रिंट कर देगा। यहाँ पर ज़रा इसे चला के देखते हैं क्या होता है। तो हमारे पास यहाँ पर जो एक्सपेक्टेड था पांच स्टूडेंट्स हैं और पांचों के पांचों एक लिस्ट के अंदर आ रहे हैं। अब जरा इनको हम सॉर्ट करते हैं, सॉर्ट करने का ट्राई करते हैं, पहले नॉर्मली सॉर्ट करने का ट्राई करते हैं, ठीक है। तो हमें पता है कलेक्शंस डॉट सॉर्ट होता है। तो कलेक्शंस डॉट सॉर्ट के अंदर आपको सॉर्ट कराना है किसी चीज़ को, तो ये एक्सपेक्ट करता है एक ऐसा एरे या एक ऐसी लिस्ट जिसके जो आइटम्स हैं उन्होंने कंपेरेबल इंटरफेस को इंप्लीमेंट कर रखा हो, ठीक है। यहाँ देखो ये कह रहा है, अ, अगर हम इस मेथड के अंदर जाएं, इसकी डिक्लेरेशन को खोलें, तो ये कह रहा है कि टी एक्सटेंड्स कंपेरेबल, मतलब इसके अंदर एक ऐसा टाइप डालो जो कंपेरेबल को एक्सटेंड्स कर रहा हो, ठीक है। लेकिन हमारा जो टाइप है वो है स्टूडेंट और ये अभी नहीं कर रहा है कंपेरेबल को एक्सटेंड। तो ऐसा करते हैं, इसे कर देते हैं। यहाँ पे एरर आ रहा है तो ऐड अनइम्प्लीमेंटेड मेथड्स यहाँ पे आ गया। देख रहे हो कंपेयर टू मेथड, जो कंपेयर टू मेथड हमने यहाँ पे कहा था ना कि कंपेरेबल के अंदर कंपेयर टू मेथड होता है, तो वो यहाँ पर आ चुका है। और हमें पता है जब भी हम कोई चीज़ इंप्लीमेंट करते हैं, कोई भी इंटरफेस को इंप्लीमेंट करते हैं, तो उसके जितने भी मेथड्स होते हैं उनको हमें यहाँ पर इंप्लीमेंट करना होता है, अगर एब्स्ट्रैक्ट डिफाइन नहीं है तो, ठीक है। तो बात कर लेते हैं इस कंपेयर टू मेथड के बारे में। तो ये कंपेयर टू मेथड यार हमें कंपेरेबल से मिल रहा है, हमें पता चल गया। लेकिन यहाँ देख रहे हो ये एक अपने आप में एक आर्ग्यूमेंट ले रहा है ऑब्जेक्ट। इसका मतलब क्या है कि करंट ऑब्जेक्ट के साथ, जो करंट मेरा अभी ऑब्जेक्ट है उसके साथ इस वाले ऑब्जेक्ट को कंपेयर करो और एक इंटीजर रिटर्न करो, ठीक है। यहाँ पे इंटीजर रिटर्न करो और ये इंटीजर तीन फॉर्म्स ले सकता है आपकी, बेसिकली नेगेटिव हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है या फिर जीरो हो सकता है। कोई भी इंटीजर होता है उसकी यही डोमेन होता है ना, सारे इंटीजर्स का यही डोमेन है।
तो अगर यहाँ से एक पॉजिटिव नंबर मिल रहा है इसे, तो इसका मतलब जो करंट वाला जो ऑब्जेक्ट है ये छोटा है, ठीक है। अगर यहाँ से एक नेगेटिव नंबर मिल रहा है इसे, तो इसका मतलब करंट ऑब्जेक्ट जो है ये बड़ा है, किससे, इस वाले ऑब्जेक्ट से। और अगर जीरो मिल रहा है इसका मतलब दोनों के दोनों बराबर हैं। समझ में आ रहा है? अगर नहीं आया तो यहाँ पे देखना अभी मैं क्या करता हूँ कि अगर करंट वाला ऑब्जेक्ट बड़ा है, सपोज करो करंट वाला ऑब्जेक्ट बड़ा है, इफ दिस डॉट, मैं मार्क्स के बेसिस पे सॉर्ट करता हूँ, if this dot marks is greater than object dot marks, कि अगर मेरे मार्क्स बड़े हैं तो return minus one, this dot marks is less than object dot marks, return one. तो मैं यहाँ पे माइनस वन की जगह माइनस फिफ्टी भी लिख देता तो भी फर्क नहीं पड़ता। वो बेसिकली बस ये चेक करते हैं कि नेगेटिव है या पॉजिटिव है या फिर जीरो है, उनको फर्क नहीं पड़ता क्या नंबर रिटर्न हो रहा है यहाँ पे, रिटर्न जीरो। अगर ना इफ है ना एल्स if है तो इसका मतलब दोनों बराबर ही हैं, तो इसका मतलब रिटर्न जीरो। इसको रन करके देखते हैं। तो मैं यहाँ पे आया और यहाँ पे अब कोई एरर नहीं आ रहा है। यहाँ पे रन करते हैं इसे, और यहाँ पे सॉर्टिंग हो चुकी है, देख लो ये मार्क्स के हिसाब से सॉर्टेड है और डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। अगर आप चाहते हो इनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना तो यहाँ पर बस आपको कुछ नहीं, ये इन्वर्स करना है इनको, माइनस वन यहाँ पे रखना है और बस। अब आप इसे चलाओगे तो अब आपका इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट हुआ है बेसिकली। तो ये हमें ध्यान में रखना है हमेशा कि यहाँ से जो इंटीजर रिटर्न हो रहा है वो अगर पॉजिटिव है तो इसका मतलब यह है कि करंट ऑब्जेक्ट छोटा है, अगर वो नेगेटिव है तो इसका मतलब जो करंट ऑब्जेक्ट है वो बड़ा है, और अगर वो जीरो है तो इसका मतलब दोनों बराबर हैं। ये कब? जब आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है, ये भी इंपॉर्टेंट है। जब आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है तब ये चीज़ रूल फॉलो होता है, लेकिन अगर आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है तो रिवर्स हो जाता है केस। देख रहे हो, अगर आपको सपोज करो जैसे इस केस में हमारा इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट हो रहा है, तो यहाँ पे मैंने क्या किया हुआ है कि अगर मुझे इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है तो अगर मेरा करंट ऑब्जेक्ट बड़ा है तब मैं रिटर्न करूँगा वन, अगर मेरा करंट ऑब्जेक्ट छोटा है तो मैं रिटर्न करूँगा माइनस वन, वरना मैं रिटर्न करूँगा जीरो। तो ये चीज़ ध्यान में रखनी है, इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग का भी मैटर होता है। तो ये था हमारा comparable interface. Object that implement this interface can be used as a key in a sorted map और as a element in sorted set without a need to specify a comparator. तो अगर आप कंपेरेबल डिफाइन कर देते हो किसी चीज़ को तो वो आपका सॉर्टेड मैप के अंदर भी यूज़ हो सकता है, वो डायरेक्ट आप कलेक्शंस डॉट सॉर्ट के अंदर यूज़ कर सकते हो उससे बिना एक कंपेरेटर डिफाइन किए। अब कंपेरेटर कंपेरेटर बहुत बार हमने बोल दिया, लेकिन कंपेरेटर है क्या, तो अब जरा वो भी देख लेते हैं। तो कंपेरेटर भी एक इंटरफेस है यार, ये स्लाइड चेंज हो चुकी है, ठीक है। कंपेरेटर भी एक इंटरफेस है और इसके अंदर जो मेथड होता है वो होता है कंपेयर। पिछले वाले में था कंपेयर टू, इसके अंदर है कंपेयर। अगर आप नहीं चाहते कि किसी क्लास की एक नेचुरल ऑर्डरिंग हो, अगर आप नहीं चाहते कि ये क्लास इसी हिसाब से सॉर्ट होनी चाहिए, तो वहाँ पे आप, आप एक फ्लेक्सिबिलिटी दे सकते हो कि इसके अंदर रन टाइम पे आप एक कंपेरेटर पास कर सकते हो, ठीक है। वरना हमें यहाँ पे डिफाइन करना पड़ता है कि कंपेरेबल ये बंदा इसी तरीके से सॉर्ट होने वाला है, ये क्लास इस तरीके से सॉर्ट होगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप एक नया कंपेरेटर बार बार पास कर सकते हो, और चाहो तो एक क्लास के अंदर मल्टीपल कंपेरेटर पास कर सकते हो। आपको करना मार्क्स के हिसाब से सॉर्ट करना है तो मार्क्स वाला कंपेरेटर भेज दो। जब आप चाहते हो कि नहीं पहले नेम के हिसाब से सॉर्ट करना है, और अगर दो, दो लोगों के नेम सेम हैं तो इनको मार्क्स के हिसाब से सॉर्ट कर दो, तो आप वो चीज़ें भी डिफाइन कर सकते हो उस कंपेरेटर के अंदर। अच्छा, ये चीज़ हम यहाँ भी डिफाइन कर सकते हैं। कैसे? सपोज करो दो लोगों के मार्क्स सेम आ गए, तो इसका मतलब वो लास्ट कंडीशन में यहाँ पे है ना, क्या यहाँ पहला वाला है बड़ा, दूसरा वाला है छोटा और तीसरा वाला है, अब दोनों के मार्क्स सेम है। तो अब अगर दोनों के मार्क्स सेम है तो हम एक और चीज़ कर सकते हैं, अब मैं इनको नेम के हिसाब से सॉर्ट कर देता हूँ। तो return this dot name dot compare to object dot name. तो ये कंपेयर टू कहाँ से आया? कंपेयर टू स्ट्रिंग, ये नेम स्ट्रिंग है और स्ट्रिंग ने कंपेरेबल ऑलरेडी इंप्लीमेंट किया हुआ है। दिखाएँ, स्ट्रिंग की इंप्लीमेंटेशन में आया मैं, और यहाँ देख रहे हो कंपेरेबल स्ट्रिंग। तो स्ट्रिंग ने ऑलरेडी कंपेरेबल अपना इंप्लीमेंट किया हुआ है और इससे इसने एक नेचुरल ऑर्डरिंग ले रखी है। और नेचुरल ऑर्डरिंग क्या है? अल्फाबेटिकल ऑर्डरिंग, जो आपकी डिक्शनरी के अंदर होता है। और ये चीज़ हम यहाँ पे टेस्ट भी कर सकते हैं कि सपोज करो इन दोनों के, रोहित और अनुज के दोनों के सेम मार्क्स हैं, ठीक है। तो देखते हैं सॉर्टिंग किस बेसिस पे होती है फिर। तो क्योंकि इन दोनों के सेम मार्क्स थे थर्टीन थर्टीन, लेकिन अनुज पहले आता है ऑर्डरिंग के अंदर, तो इसलिए अनुज पहले और उसके बाद रोहित बाद में। तो ज़रा कंपेरेटर भी बना के देख लेते हैं काफ़ी सारे। तो ऐसा करता हूँ मैं यहीं पे एक कंपेरेटर बना देता हूँ। तो कंपेरेटर बनाने के लिए कुछ नहीं करना पड़ता, आपको एक क्लास बनानी होती है जिसको आपको कंपेरेटर इंप्लीमेंट करना होता है जिस क्लास को, ठीक है। तो एक क्लास बनाते हैं, ठीक है, ये नॉर्मल क्लास है हमारी, और इस क्लास को मैं ज़रा इंप्लीमेंट कर देता हूँ, ठीक है, और इम्प्लीमेंट कर लेते हैं इन मेथड्स को, जो है कंपेयर। सिमिलरली इसका भी रिटर्न वैसे ही चलता है कि अगर ये रिटर्न करता है एक पॉजिटिव नंबर तो इसका मतलब O one is greater than O two, अगर आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है तो। अगर ये रिटर्न कर रहा है एक नेगेटिव नंबर तो O two is greater than O one, और अगर ये रिटर्न कर रहा है जीरो तो इसका मतलब O one and O two are both equal. तो ज़रा ये चीज़ हम यहाँ पर डाल के देख लेते हैं कि सपोज करो sort by name then marks ना, तो अगर इनका मार्क, इनका नेम इक्वल है ऑलरेडी सपोज करो, तो ओ वन डॉट नेम, अगर इन दोनों के नेम इक्वल हैं तो हम इनको मार्क्स के बेसिस पे सॉर्ट करेंगे, तो return O one dot marks minus O two dot marks.
तो यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे देख रहे हो मैंने O one dot marks minus O two dot marks किया हुआ है। इसका मतलब ये है कि अगर दोनों के नेम इक्वल हैं तो अब हम इन्हें मार्क्स के बेसिस पर सॉर्ट करना चाहते हैं, और अगर ओ वन के मार्क्स बड़े हैं ओ टू के मार्क्स से, तो अगर हम O one dot marks minus O two dot marks करेंगे तो एक पॉजिटिव नंबर मिलने वाला है, और अगर ओ वन के मार्क्स कम होंगे ओ टू के मार्क्स से तो एक नेगेटिव नंबर मिलने वाला है, और अगर दोनों बराबर होंगे तो ज़ीरो मिलने वाला है। तो हमने वो वाली प्रॉपर्टी को यहाँ पे यूज़ कर लिया, बजाय कि यहाँ पे हमने जैसे तीन चीज़ें डिफाइन कर रखी थी ना, ये तीन डिफाइन कर रखे थे, if else if और एल्स। यहाँ पे एक सिंगल लाइन में भी काम चल सकता है हमारा, जो कि होगी return this dot marks minus object dot marks, बस। ठीक है, जब आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है तो। और यहाँ पर पहले हमने चेक कर लिया, अगर नाम इक्वल है तो ये चीज़ करो, अगर नाम इक्वल नहीं है तब नाम के बेसिस पर सॉर्ट कर दो। तो नाम के बेस पर सॉर्ट करने के लिए रिटर्न, मेक सेंस। अब हम क्या करेंगे, कलेक्शंस डॉट सॉर्ट के अंदर ये स्टूडेंट ने सपोज करो कंपेरेबल मेथड इंप्लीमेंट नहीं किया हुआ था, ठीक है, सपोज करो इसने यहाँ पे ये कंपेरेबल इंप्लीमेंट नहीं किया हुआ था, और यहाँ से मैं ये ओवरराइड भी हटा, तो अब यहाँ पे ये एरर देगा हमें कि सॉर्ट हम ऐसे नहीं कर सकते, हमें एक कंपेरेटर चाहिए। तो हम यहाँ पे एक कंपेरेटर पास कर देते हैं। कंपेरेटर क्या होगा, new sort by name and then marks. तो हम यहाँ पे एक कंपेरेटर का ऑब्जेक्ट पास कर सकते हैं ऐसे करके, ठीक है। ऐसे हमने कंपेरेटर का ऑब्जेक्ट पास कर दिया, तो अब ये सॉर्ट कर देगा इसको इस रूल के हिसाब से जो हमने रूल नीचे डिफाइन किया है। इसको रन करके देखते हैं, तो यहाँ देख रहे हो सबसे पहले ये सॉर्ट बाय नेम, तो सबसे पहले नेम बाय सॉर्ट करेगा, तो अमन, अनुज, राम, रोहित, श्याम। लेकिन अगर दो लोगों के नाम सेम होते तो ये उनको फिर मार्क्स के हिसाब से सॉर्ट करता, लेकिन हमारे कोई भी दो नाम सेम नहीं है, तो मैं ऐसा करता हूँ यहाँ पर दो राम बना देता हूँ, और अब देखते हैं। तो दो राम अगर हैं तो उसके बाद फिर हम यहाँ पर इनके मार्क्स के बेसिस पर सॉर्ट कर रहे हैं, ठीक है, थर्टीन पहले फिर ट्वेंटी थ्री बाद। तो ये तरीका तो था जब हमने एक पूरा का पूरा क्लास बनाया, उसको इंप्लीमेंट कराया कंपेरेटर से, और फिर उसके बाद उसका इंप्लीमेंट किया मेथड। लेकिन अगर हम चाहें एक नई क्लास ना बनाना तो हम एक अनोनिमस क्लास भी बना सकते हैं जो इंटरफेस के अंदर होता ही है, है ना। तो हम चाहें तो यहाँ पर एक अनोनिमस क्लास बना सकते हैं, तो new comparator of type student, और फिर यहाँ पे उसकी फंक्शनैलिटी दे दो, ख़त्म। कंपेयर टू वाला मेथड इसके अंदर भी डाल देते हैं, कंपेयर वाला मेथड, और सेम चीज़ हम यहाँ पे कर सकते हैं। तो मैं तो यहाँ पर मैंने एक नया क्लास नहीं बनाया और उसको compare to method compare method नहीं दिया, मैंने खुद से एक अनोनिमस क्लास बना के डाल दिया, ठीक है। ये एक अनोनिमस क्लास बना दिया क्योंकि इसको सिर्फ एक ऑब्जेक्ट चाहिए कंपेरेटर का, तो यहाँ पर ये अनोनिमस तरीके से भी हम दे सकते हैं बिना एक नई क्लास बनाए, तो ये अभी भी काम करेगा।
ठीक है, अभी भी सेम काम कर रहा है। तो आपको एडवांटेज समझ में आ रहा होगा। एडवांटेज इसका यही है कि आप जितने मर्जी चाहो उतने मर्जी कंपेरेटर आप बना सकते हो, और जब आपका मन कर रहा है कि इस क्लास को मैं इस हिसाब से सॉर्ट करना चाहता हूँ तो आप उसके अंदर वाला कंपेरेटर पास कर दो। जब आपको लगता है कि नहीं मैं दूसरे हिसाब से सॉर्ट करना चाहता हूँ तो आप एक दूसरा कंपेरेटर पास कर दो। वहीं अगर आपने कंपेरेबल बना रखा है उसे, तो आपको बार बार अगर चेंज करना है तो उसकी फंक्शनलिटी को डायरेक्ट उस क्लास में जाके चेंज करना पड़ेगा, ठीक है, उसकी नेचुरल ऑर्डरिंग को आपको चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पर आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी होती है। ये था नॉर्मल java 8 से पहले तक, लेकिन java 8 के बाद हमारे पास लैम्डा इंट्रोड्यूस होगा। और लैम्डा क्या कहता है कि अगर कोई ऐसा इंटरफेस है जिसके अंदर सिर्फ एक फंक्शन डला हुआ है तो हम उसके अंदर कुछ चीज़ें कर सकते हैं अच्छी अच्छी, जैसे कि देखते हैं क्या। तो मैंने ऊपर वाली चीज़ को नीचे कॉपी पेस्ट कर लिया है, और लैम्डा के हिसाब से क्या है कि लैम्डा ये कहता है कि अगर आपको पता है कि यहाँ पर नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट जो है वो एक कंपेरेटर होने वाला है, तो आपको डिफाइन करने की जरूरत ही नहीं है कि ये कंपेरेटर होने वाला है, तो ये आप यहाँ से नाम हटा सकते हो उसका। और आपको पता है कि इसके अंदर एक ही मेथड है, तो आपको ये भी बताने की जरूरत नहीं है कि मेथड का नाम क्या है। आपको पता है कि ये मेथड एक इंटीजर रिटर्न करने वाला है और पब्लिक मेथड है, तो इसको भी हम उड़ा सकते हैं यहाँ से, ठीक है, हमें पता है ये। और फिर student O one O two, बस फिर यहाँ पे हमें ये डिफाइन करना पड़ता है कि ये लैम्डा फंक्शन है, तो उसके लिए एरो आ जाता है and this arrow will extend till here, और हम इस चीज़ को यहाँ से हटा सकते हैं और ये ख़त्म, ठीक है। तो ये एक चीज़ है जो लैम्डा के साथ आई है। और एक और चीज़ हम कर सकते हैं थोड़ी और, अगर हम चाहें इसके अंदर करना, तो हमें पता है कि ये स्टूडेंट क्लास की है ना, ये स्टूडेंट्स जो है ये स्टूडेंट टाइप का ही है, तो यहाँ हम यहाँ से इसे भी हटा सकते हैं, कंपाइलर को पता है। तो स्टूडेंट एंड स्टूडेंट ये दोनों भी जा सकते हैं और हमारा यहाँ पे फिर भी काम चल रहा है। अब अगर हम इसे अभी भी चलाएं तो ये चलेगा, ठीक है, जैसे इसे चलना चाहिए। अगर आपको सिर्फ नेम के हिसाब से सॉर्ट करना था तो मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ पे से मैं कॉपी करूँगा, कमेंट कर देता हूँ, जैसे कि आप गिटहब पे जाके इसे देख सको, ठीक है। इसको मैं यहाँ पेस्ट करता हूँ और सपोज करो आप सिर्फ नेम के हिसाब से सॉर्ट करना चाहते हो तो आपको ये सब लिखने की जरूरत नहीं है। आप आओगे यहाँ पे और लिखोगे O one dot name dot compare to O two dot name, ठीक है। तो ये एक लाइन में आपका पूरा का पूरा सिमट सकता है। एक और चीज़ कंपेरेटर हमें देता है, कंपेरेटर क्लास। अगर आप चाहो तो सपोज करो ये नीचे वाला जो हमने बनाया हुआ है sort by name then marks, हम ये चीज़ एक सिंगल लाइन में चाहते हैं तो हम कर सकते हैं। इसको मैं कमेंट करता हूँ, ठीक है, कलेक्शंस डॉट सॉर्ट स्टूडेंट्स, तो कंपेरेटर डॉट कंपेयरिंग, तो ये फंक्शन जो है ये कंपेरेटर रिटर्न करता है बाय डेफिनेशन, और इसके अंदर हम चाहें तो एक की एक्सट्रैक्टर डाल सकते हैं। की एक्सट्रैक्टर क्या है, बेसिकली ये बताएगा कि किस की के बेसिस पे आपको कंपेयर करना है। तो सपोज करो मुझे नेम के बेसिस पे कंपेयर करना है, तो मैं बताऊंगा कि एक स्टूडेंट के अंदर गेट नेम करके एक फ़ंक्शन है और उस की के बेसिस पे आप सॉर्ट कर दो। तो मुझे यहाँ पे ये भी डिफाइन नहीं करना पड़ा कि ये O one dot compare to O two dot name, क्योंकि इसे पता है कि अच्छा ये की है और इस की ने अपना एक कंपेयर टू अपना ऑलरेडी डिफाइन कर रखा है, तो यहाँ पर हम इसको इसकी की के बेसिस पर सॉर्ट कर देंगे और यहाँ भी, भी ये काम चल रहा है। अ, अगर हम चाहिए नीचे वाला दिखाना कि sort by name then marks, तो इसके अंदर कंपेरेटर डॉट कंपेयरिंग के बाद आप एक देन कंपेयरिंग भी डाल सकते हो। तो देन कंपेयरिंग के अंदर आप फिर दूसरी की डाल सकते हो कि अब, अब किस की के बेसिस पर सॉर्ट करना है। तो अब मुझे, अ, गेट मार्क्स के बेसिस पर सॉर्ट करना है, ठीक है। तो ये पहले नेम के बेसिस पर सॉर्ट करेगा, उसके बाद मार्क्स के बेसिस पर सॉर्ट कर देगा। चलाते हैं इसे, देख रहे हो पहले नेम के बेसिस पर सॉर्ट किया, फिर उसके बाद इसने दो के नेम सेम है तो इनको फिर मार्क्स के बेसिस पर सॉर्ट कर दिया। एक और होता है इसके अंदर डॉट रिवर्स्ड, ठीक है। डॉट रिवर्स करने से क्या होता है कि अभी जिस बेसिस पर सॉर्ट हो रहा था उसको रिवर्स कर दो, तो डॉट रिवर्स वहाँ पे काम आता है। इसे चलाते हैं तो देख रहे हो यहाँ पे अब ये नेम के बेसिस पे सॉर्ट हो रहा है लेकिन रिवर्स ऑर्डर में, और अगर दो लोगों के नाम भी सेम है तो रिवर्स ऑर्डर में उनके मार्क्स को सॉर्ट कर रहा है। तो हाँ, ये हमारी वेरियस सॉर्टिंग टेक्निक्स थी। हमने देख लिया कंपेरेबल ऑब्जेक्ट्स कैसे होते हैं, हमने देख लिया कंपेरेटर ऑब्जेक्ट्स कैसे होते हैं, हमने देख लिया एनोनिमस कंपेरेटर क्लास कैसे काम करती है, और हमने देख लिया कि कंपेरेटर डॉट कंपेयरिंग के अंदर कौन-कौन से मेथड्स हमें मिलते हैं। तो देन कंपेयरिंग होता है, रिवर्स होता है, अगर आप चाहो रिवर्स ऑर्डर में सॉर्ट करना तो आप रिवर्स यूज़ कर सकते हो। तो ये था आपका बेसिकली कंपेरेटर एंड कंपेरेबल। तो इसी के साथ ही यार हमारा जो कलेक्शन फ्रेमवर्क था वो भी खत्म हो गया java के अंदर। और अगर अभी भी कोई टॉपिक बच गया तो आप बता देना, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ स्विंग हम नहीं कर रहे होंगे इसके अंदर, ठीक है। आ, कई लोग कह रहे हैं एक्सेप्शन हैंडलिंग नहीं करा रखी, लेकिन एक्सेप्शन हैंडलिंग करा रखी है लेक्चर 35, वो पहले प्लेलिस्ट में नहीं था, बस अब प्लेलिस्ट में भी मैंने डाल दिया उसे, ठीक है यार। इसके बाद हम कर रहे होंगे रिकर्जन। रिकर्जन इस तरीके से करने वाले हैं कि आपको पहली बार में समझ में आ जाएगा। रिकर्जन को एक करने की एक बहुत अच्छी टेक्निक है जिससे हम सॉल्व कर रहे होंगे। रिकर्जन कई बार लोगों को मुश्किल लगता है, कई बार विजुअलाइज नहीं कर पाते कैसे काम कर रहा है, लेकिन हम बहुत ईजी तरीके से कर रहे होंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में कर रहे होंगे रिकर्जन। तब तक के लिए चलते हैं, see ya, have a good day, bye bye.